नमस्कार, आप देख रहे हैं TNR न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ में राकेश निर्मलकर। जैसा कि कयास लगाया जा रहा था कि बहुत सारे विधायकों का टिकट कटने वाला है, दूसरी सूची आ चुकी है और इंतज़ार की घड़ी अब ख़त्म हुई। आ, कांग्रेस पार्टी ने दूसरी सूची में तिरपन प्रत्याशियों का नाम आ, आ, सामने रखा है और एक एक करके मैं आपको बताता हूं कि किन किन लोगों को इस बार टिकट मिला है, कहां से टिकट मिला है और किन किन विधायकों का इस बार पत्ता कटा है। पहला नाम यहां पे है भरतपुर सोनहत, जहां से गुलाब सिंह कमरो को एक बार फिर से टिकट दिया गया है। विधायक हैं अभी, एक बार दूसरी बार उन पर विश्वास जताया गया है भरतपुर सोनहत से। बात की जाए यहाँ पर बीजेपी ने, तो बीजेपी ने रेणुका सिंह केंद्रीय मंत्री सांसद है, उनको यहाँ पे टिकट दिया है। दूसरा नाम है यहाँ पे मनेन्द्रगढ़ से रमेश सिंह को यहाँ पे टिकट दिया गया है। मनेन्द्रगढ़ से विनय जायसवाल का टिकट कटा है। यहाँ पे रमेश सिंह नया चेहरा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। वहीं दूसरा नाम है प्रेमनगर से, प्रेमनगर सूरजपुर जिले में आता है ये विधानसभा, जहाँ से खेल साय को एक बार फिर से टिकट दिया गया है, खेल साय। वही अगला नाम है भटगांव, ये भी सूरजपुर जिले में आता है। पारसनाथ राजवाड़े पर फिर से एक बार विश्वास जताया है, तीसरी बार लगातार वहां पे कांग्रेस पार्टी ने उन पर विश्वास जताया है। पिछले दस साल से वो वहां पर विधायक है और वहां पर अगर बात की जाए तो बीजेपी ने लक्ष्मी राजवाड़े को उनके विरोध में उतारा है। देखना यहाँ भी दिलचस्प होगा कि किस तरह का मुकाबला होता है, राजवाड़े वर्सेस राजवाड़े यहाँ पर मुकाबला देखने को मिल सकता है। और दूसरा यहाँ पे नाम है प्रतापपुर से, प्रतापपुर से जैसा कि प्रेम साय टेकाम का नाम कटने का अंदेशा था, उच्च पहले शिक्षा मंत्री रहे, उसके बाद में उनको इस्तीफा देना पड़ा था अपने पद से, अब उनका भी टिकट यहाँ से कटा है। आ, उनके जगह में राजकुमारी मरावी को यहाँ पे टिकट दिया गया है, महिला चेहरा यहाँ पे सामने लाया है कांग्रेस पार्टी ने। वहीं अगला सीट है रामानुजगंज, यहाँ भी टिकट कटा है। रामानुजगंज से बृहस्पति सिंह का टिकट कट चुका है। यहाँ पर जैसा कि मैंने बताया था एक वीडियो, पिछले वीडियो में आपको बताया था कि डॉक्टर अजय तिर्की, इनको टिकट दिए जाने की बात चल रही थी अजय तिर्की को, और उनको टिकट मिला है। अंबिकापुर से महापौर है अभी वर्तमान पेशे से डॉक्टर है, इनको यहाँ पे टिकट दिया है रामानुजगंज से, बलरामपुर जिले में आता है रामानुजगंज। और वहीं पे अगला सीट है सामरी, यहाँ भी पत्ता कटा है। चिंतामणि महाराज, आ, बहुत बड़ा चेहरा चिंतामणि महाराज, काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में रहते थे। कुछ समय पहले इनका वीडियो वायरल हुआ था कि अगर टिकट नहीं मिला तो लोग बहिष्कार कर देंगे, यहाँ पे वोट नहीं डालेंगे। हमने उनका इंटरव्यू किया, लेकिन उन्होंने माना इस इंटरव्यू में जब मैंने उनसे पूछा था कि आपने ऐसा ऐसा बयान क्यों दिया, ये वीडियो वायरल हुआ, तो उनको उन्होंने सहज रूप से माफ़ी मांगा था। लेकिन इस बार उनका टिकट कट चुका है। गहिरा गुरु जी के पुत्र के नाम से वो काफ़ी ज़्यादा विख्यात है, आध्यात्मिक क्षेत्र से आते हैं, सामरी विधानसभा क्षेत्र से इस बार पत्ता कटा है। उनकी जगह पर यहाँ पर नया चेहरा विजय पैकरा को यहाँ पर उतारा है। बीजेपी ने एक पैकरा महिला उम्मीदवार को उतारा है, पैकरा वर्सेस पैकरा यहाँ भी देखने को मिल सकता है। वहीं अगला विधानसभा है लुंड्रा, ये अंबिकापुर में आता है, अंबिका सरगुजा जिले में आता है लुंड्रा विधानसभा। डॉक्टर प्रीतम राम एनेस्थीसिया के डॉक्टर रहे हैं पहले, आ, इनको फिर से एक बार टिकट दिया गया है। डॉक्टर प्रीतम राम का हमने इंटरव्यू किया है, नीचे जाकर देखिए, का हम पिन कर देते हैं उनको भी।
इनको भी टिकट मिला है। वहीं जशपुर से जशपुर से यहाँ पर विनय कुमार भगत को फिर से टिकट दिया गया है। विनय कुमार भगत जशपुर से यहाँ से फिर से लड़ेंगे। विनय कुमार भगत पर इस बार दाव खेला है कांग्रेस पार्टी ने। वही अगला है कुनकुरी, ये भी जशपुर ज़िले में ही आता है। कुनकुरी से कहा जा रहा था कि यूडी मिंज का टिकट कट सकता है, लेकिन यहाँ पे यूडी मिंज का फिर से टिकट दिया गया है। यूडी मिंज को फिर से वो चुनाव लड़ेंगे। और वहीं बात की जाए यहाँ पर पत्थलगांव से, तो राम पुकार सिंह को एक बार फिर से यहाँ पर टिकट दिया गया है। आठ बार के विधायक हैं, आठ बार, सोचिए आठ बार का ये के विधायक है। इस बार फिर से नौवां बार इनको टिकट दिया गया है आ, राम कुमार पुकार रा, राम पुकार सिंह को। आ, वहीं अगला सीट है लैलूंगा। लैलूंगा से कहा जा रहा था कि चक्रधर सिदार का टिकट कटने वाला है और ये पूरा आ, साफ हो गया है कि इस बार लैलूंगा से चक्रधर सिदार का टिकट कट चुका है। उनके जगह पे आ, महिला को उम्मीदवार को उतारा है कांग्रेस पार्टी ने। आ, विद्यावती सिदार का नाम यहाँ पे सामने आ रहा है, उनको टिकट दिया है लैलूंगा से। वहीं रायगढ़ से की बात की जाए, ओपी चौधरी यहाँ पे बीजेपी ने उतारा है ओपी चौधरी को, और उनके आ, सामने किनको उतारा है? उनके सामने प्रकाश नाइक को एक बार फिर से यहाँ पे उतारा है रायगढ़ से कांग्रेस पार्टी ने। और वहीं अगला है सारंगढ़। सारंगढ़ से फिर से एक बार उत्तरी जांगड़े को टिकट मिला है, महिला विधायक है। उत्तरी जांगड़े पर फिर से विश्वास जताया है कांग्रेस पार्टी ने। और अगला यहाँ पे है धर्मजयगढ़। धर्मजयगढ़ से लालजीत सिंह राठिया, इनको टिकट मिला है। वहीं अगला नाम है यहाँ पे रामपुर से फूल सिंह राठिया, इनको यहाँ पे टिकट मिला है। और अगला नाम है कटघोरा। कटघोरा से पुरुषोत्तम कंवर, इनका नाम चल रहा था पुरुषोत्तम कंवर का, इनको फिर टिकट मिला है। अगला है पाली तानाखार, और यहाँ पे महिला उम्मीदवार को दुलेश्वरी सिदार को टिकट दिया गया है। और वहीं बात की जाए मरवाही की, मरवाही फिर से यहाँ पे कृष्ण कुमार ध्रुव को टिकट दिया गया है मरवाही से। और कोटा की बात की जाए, कोटा अब अजीत जोगी की पत्नी रेणुका जोगी यहाँ से विधायक है वर्तमान में। कोटा से यहाँ पर अटल श्रीवास्तव का नाम चल रहा था कांग्रेस पार्टी में, अटल श्रीवास्तव को यहाँ पे टिकट दिया है। लोरमी से अगर बात की जाए तो लोरमी से थानेश्वर साहू को टिकट दिया गया है। लोरमी से चूँकि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष अरुण साव उतरने वाले हैं, देखना दिलचस्प होगा थानेश्वर साहू और अरुण साव के बीच में किस ढंग का मुकाबला यहाँ पे होता है। वहीं अगला है मुंगेली, पुन्नूलाल मोहले का ये गढ़ माना जाता है। बीजेपी यहाँ से लंबे समय से आ, अपने किला बचाने सफ़र रही है। यहाँ से कांग्रेस पार्टी ने आ, संजीत बनर्जी को उतारा है। इनका नाम चल रहा था संभावित सूची में, इस बार आ, इनके नाम पर मोहर लग चुका है। संजीत बनर्जी को टिकट मिला है। तखतपुर की बात की जाए तो यहाँ पर डॉक्टर रश्मि सिंह को यहाँ से फिर से टिकट मिला है तखतपुर से। और वहीं बात की जाए बिल्हा से, बिल्हा से आ, बात की जाए तो सियाराम कौशिक, सियाराम कौशिक को दिया है बिल्हा से। अभी वर्तमान में धर्मलाल कौशिक जो कि भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं, वो अभी विधायक हैं। यहाँ भी देखना दिलचस्प होगा कि आखिरकार भाजपा और कांग्रेस के बीच में किस ढंग का मुकाबला होता है। आ, वही बात की जाए बिलासपुर से शैलेश पांडे, इनका नाम तो फिक्स था कि शैलेश पांडे को टिकट मिलेगा और मोहर लग चुकी है, शैलेश पांडे को फिर से यहाँ पे टिकट मिला है। बेलतरा से अगर बात की जाए तो विजय केशरवानी पर यहाँ पे दाव खेला है कांग्रेस पार्टी ने। और मस्तूरी से अगर बात की जाए तो यहाँ मस्तूरी से टिकट कटा है, कृष्णमूर्ति बंदी का यहाँ पे टिकट कटा है, उनके जगह पर दिलीप लहरिया को, दिलीप लहरिया आप सुने होंगे, बहुत बड़े गायक हैं छत्तीसगढ़ के दिलीप लहरिया, इनको यहाँ पे कांग्रेस पार्टी ने टिकट दिया है। देखना यहाँ पे दिलचस्प होगा कि किस ढंग का यहाँ पे मुकाबला होता है। और वहीं अखलतरा की बात की जाए, सौरभ सिंह वर्तमान में बीजेपी के यहाँ पे विधायक हैं। राघवेंद्र सिंह, जैसा कि हमने बताया था पिछले वीडियो में कि राघवेंद्र सिंह को यहाँ पे टिकट मिल सकता है और आ, हमारी उस आ, बात पर पूरी पूरी मुहर लग चुकी है कि राघवेंद्र सिंह को यहाँ पे टिकट मिला है। वही बात की जाए जांजगीर चांपा, जांजगीर चांपा में अभी वर्तमान में नारायण चंदेल हैं बीजेपी के और अभी नेता प्रतिपक्ष विधानसभा में रहे हैं। इनके खिलाफ यहाँ पे व्यास कश्यप को उतारा है। देखना यहाँ भी दिलचस्प होगा कि इस ढंग का मुकाबला होता है नारायण चंदेल वर्सेस व्यास कश्यप। और अगला है चंद्रपुर, राम कुमार यादव, जिनका हमने इंटरव्यू किया, बहुत अच्छा इंटरव्यू किया है। सबसे गरीब विधायकों की सूची में इनका नाम आता है, राम कुमार यादव चंद्रपुर से, इनको फिर से टिकट मिला है। आ, भरोसा इनका कायम है कांग्रेस पार्टी का इन पर। जय जयपुर, ये बहुजन समाजवादी पार्टी का गढ़ है, केशव चंद्र यहाँ पर विधायक हैं और यहाँ से कांग्रेस पार्टी ने बलेश्वर साहू को टिकट दिया है। देखना दिलचस्प होगा कि यहाँ के बलेश्वर साहू, केशव चंद्रा कौन आखिरकार इस बार मैदान फतह करते हैं। और पामगढ़ से अगर बात की जाए, इंदू बंजारे अभी यहाँ बहुजन समाजवादी पार्टी की हैं विधायक, इनके खिलाफ महिला विधायक महिला प्रत्याशी को यहाँ पर कांग्रेस पार्टी ने उतारा है, जिनका नाम है शेषराज हरबंस। इनका नाम चल रहा था और, और नाम चल रहा था और इसलिए इनके नाम पर मुहर लग चुकी है। अगला सीट है बसना, ये महासमुंद जिले में आता है बसना। देवेंद्र बहादुर सिंह का नाम यहाँ पे सामने आ रहा है। बीजेपी ने यहाँ पे संपत अग्रवाल को उतारा है। देखना यहाँ भी दिलचस्प होगा कि किस ढंग का मुकाबला होता है बसना से। और वहीं खल्लारी की बात की जाए तो द्वारिकाधीश यादव अभी भी विधायक हैं ये, इनको और फिर से विश्वास जताया है कांग्रेस पार्टी ने। यहाँ से अलका चंद्राकर को बीजेपी ने टिकट दिया है। वहीं बात की जाए बिलाईगढ़ से, तो बिलाईगढ़ से चंद्रदेव राय की टिकट कटी है। जैसा कि आ, बात सामने आ रहा था कि इनका टिकट कट सकता है, उनकी जगह पर यहाँ पे बिलाईगढ़ से जो उम्मीदवार उतारा कविता लहरे को, इनका नाम चल रहा था कविता लहरे का। इस बार कांग्रेस पार्टी ने विश्वास जताया है। देखना दिलचस्प होगा कि आखिर पार ये इनके विश्वास पर कितना खरा उतर पाती है कविता लहरे। और अगला है बलौदा बाजार से शैलेश नितिन त्रिवेदी, अभी हाल ही में इनको छत्तीसगढ़ पाठ्य पुस्तक निगम का अध्यक्ष बनाया गया था, इन्होंने दावेदारी की थी और यहाँ से उनका नाम फाइनल हो चुका है। शैलेंद्र शैलेश त्रिवेदी का नाम यहाँ से सामने आ रहा है बलौदा बाजार से। और भाटापारा से अगर बात की जाए तो शिवरतन शर्मा यहाँ पे अभी वर्तमान में विधायक हैं, बीजेपी के। और यहाँ पे जो टिकट दिया भाटापारा से इंद्र कुमार साव को टिकट मिला है कांग्रेस पार्टी के तरफ से। वहीं बात की जाए धरसीवा से, धरसीवा से भी टिकट कटा है, अनीता शर्मा का टिकट कटा है, उनकी जगह पर एक महिला प्रत्याशी छाया वर्मा को टिकट दिया गया है। यहाँ भी देखना दिलचस्प होगा धरसीवा से, क्योंकि सुपरस्टार कहे जाने वाले छत्तीसगढ़ के अनुज शर्मा आ, इस बार आ, मैदान में है भारतीय जनता पार्टी से। और अगले अगला है यहाँ पे रायपुर ग्रामीण। रायपुर ग्रामीण से सत्यनारायण शर्मा का हमने इंटरव्यू किया था, तो उनमें उन्होंने साफ कह दिया था कि मैं इस बार चुनाव नहीं लड़ूंगा, मेरा बेटा चुनाव लड़ेगा। और पंकज शर्मा को, उनके सुपुत्र पंकज शर्मा को यहाँ पे टिकट मिला है। देखना दिलचस्प होगा। वहीं बीजेपी की बात की जाए तो यहाँ पर मोतीलाल साहू को बीजेपी ने टिकट दिया है। दोनों के बीच का मुकाबला ज़बरदस्त होने वाला है रायपुर ग्रामीण से। वहीं अगला है रायपुर सिटी, रायपुर सिटी वेस्ट, यहाँ से विकास उपाध्याय को टिकट मिला है पश्चिम से। विकास उपाध्याय वर्तमान में विधायक हैं, उनको फिर से कांग्रेस पार्टी ने टिकट दिया है, दूसरी बार टिकट दिया है। देखना दिलचस्प होगा राजेश मूणत और विकास उपाध्याय के बीच में किस ढंग का मुकाबला होता है। वहीं बात की जाए रा, रायपुर साउथ, हमने पहले ही कहा था कि यहाँ पे दूधाधारी मठ के महंत रामसुंदर दास का नाम आगे चल रहा है दावेदारी में, और इस बार फिर से आ, हमारे उस अटकलों पर विराम लग चुका है। राम सुंदर दास को इस बार कांग्रेस पार्टी ने टिकट दिया है रायपुर दक्षिण से। रायपुर दक्षिण बृजमोहन अग्रवाल का गढ़ माना जाता है, तो इन दोनों के बीच में किस ढंग का मुकाबला होता है ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। और अगला सीट यहाँ पे है अभनपुर। अभनपुर से धनेंद्र साहू अभी भी विधायक है, बहुत पहले से विधायक हैं वो, और इस बार फिर से धनेंद्र साहू को अभनपुर से टिकट दिया है कांग्रेस पार्टी ने। वही बात की जाए राजिम, गरियाबंद जिले में आता है राजिम, अमितेश शुक्ल, इनको टिकट फिर से दिया गया है। अमितेश शुक्ल, श्यामाचरण शुक्ल, इन, इनके दादाजी, इनके पिताजी अविभाजित छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। वहीं बात की जाए यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ने रोहित साहू को टिकट दिया है राजिम से। देखना यहाँ भी दिलचस्प होगा कि किस ढंग का मुकाबला होता है। वहीं बात की जाए अगला बिंद्रा नवागढ़, ये देवभोग में पड़ता है। मैंने पहले ही आपको पिछले वीडियो में बताया था कि छत्तीसगढ़ में सबसे ज़्यादा हीरे के खदान के रूप में अगर कोई जाना जाता है तो देवभोग जाना जाता है। बिंद्रा नवागढ़ वहीं आता है, उसी क्षेत्र में आता है, देवभोग के क्षेत्र में। यहाँ से राम डमरूधर पुजारी अभी भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं, लेकिन उनका टिकट कट चुका है। लेकिन कांग्रेस पार्टी के लिए एक सबसे बड़ा यहाँ पे आ, आ, ये लड़ाई होगी, क्योंकि कांग्रेस पार्टी यहाँ से बहुत कम बार जीती है और इस बार कांग्रेस पार्टी ने जो दाव खेला है बिंद्रा नवागढ़ से, वह जनक लाल ध्रुव को टिकट दिया है। जनक लाल ध्रुव कितना कुछ कर पाते हैं कांग्रेस पार्टी के लिए, ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। अगला है कुरू से। कुरू से पहले ही नाम सामने आ गया था कि तारणी चंद्राकर को मिलेगा।
अजय चंद्राकर के खिलाफ खेलने के लड़ने के लिए। तो यहाँ भी देखना दिलचस्प होगा कि तारिणी चंद्राकर कितना कुछ कर पाती हैं, अजय चंद्राकर को पटखनी दे पाती है या नहीं दे पाती है। वहीं अगर बात की जाए संजारी बालोद, बालोद जिले का ये विधानसभा क्षेत्र आता है संजारी बालोद। संगीता सिन्हा को एक बार फिर से यहाँ पे टिकट मिला है, विश्वास कायम है कांग्रेस पार्टी के, संगीता सिन्हा को यहाँ पे फिर से टिकट दिया गया है। वहीं अगली बात की जाए गुंडरदेही से कुंवर कुंवर सिंह निषाद, कहा जा रहा था कि इनका टिकट कटेगा लेकिन नहीं कटा है। कुंवर सिंह निषाद पर एक बार फिर से कांग्रेस पार्टी ने विश्वास जताया है और देखना दिलचस्प होगा कि यहाँ पे कुंवर सिंह निषाद किस ढंग का परफॉर्मेंस करते हैं। वहीं अगला नाम है दुर्ग सिटी, अरुण वोरा का नाम सामने आ रहा था। अरुण वोरा फिर से इस बार चुनाव लड़ रहे हैं। अरुण वोरा का इस बार टिकट पक्का है, यहाँ से नाम फाइनल हो चुका है। भिलाई नगर से, भिलाई नगर से देवेंद्र यादव को फिर से यहाँ पे टिकट दिया गया है। देवेंद्र यादव पिछले बार प्रेम प्रकाश पांडे जो कि उच्च शिक्षा मंत्री थे बीजेपी शासनकाल में, उनको हराकर बड़ी मार्जिन से जीत दर्ज की थी। इस बार फिर से कांग्रेस पार्टी ने उन पर विश्वास जताया है देवेंद्र यादव पर। ये देखना इस बार फिर से दिलचस्प होगा कि इन दोनों के बीच में किस ढंग का कांटे का मुकाबला होने वाला है। वहीं अगला नाम है वैशाली नगर, ये भी दुर्ग जिले में ही पड़ता है वैशाली नगर। मुकेश चंद्राकर को यहाँ पे टिकट दिया है कांग्रेस पार्टी ने, मुकेश चंद्राकर। और यहाँ पे अगर बात की जाए बीजेपी ने रिकेश सेन को यहाँ पे बीजेपी ने टिकट दिया है। इन दोनों के बीच का मुकाबला देखना दिलचस्प होगा। वहीं अगला नाम है अहिवारा। अहिवारा भी दुर्ग में ही पड़ता है और इस बार फिर से निर्मल कोसरे पर विश्वास जताया है कांग्रेस पार्टी ने। देखना दिलचस्प होगा कि यहाँ पे किस ढंग का मुकाबला होता है। निर्मल कोसरे को टिकट मिला है इस बार। वही बात की जाए बेमेतरा से तो आशीष कुमार छाबरा का नाम सामने आ रहा था और इनके नाम पर मुहर लग चुका है। आशीष कुमार छाबरा इस बार चुनाव लड़ेंगे। वहीं अगला है जगदलपुर, रेखचंद जैन का टिकट कटा है, जतिन जायसवाल को टिकट दिया है। ये क्योंकि सामान्य सीट है बस्तर संभाग में, ये इकलौता सामान्य सीट है जगदलपुर, यहाँ से जतिन जायसवाल को टिकट दिया गया है। किरण सिंह देव यहाँ से जगदलपुर से चुनाव लड़ेंगे। देखना यहाँ पे दिलचस्प होगा कि किस ढंग का मुकाबला होने वाला है। तो ये तो थी विधायकों की सूची जो इस बार आई है, प्रत्याशियों की सूची जो मैंने आपको बताया। और कुछ कुछ सीटों पर अभी आना बाकी है, क्योंकि सात सीट अभी आना बाकी है, जिनमें से कुलदीप जुनेजा का एक विधानसभा क्षेत्र आता है रायपुर, रायपुर उत्तर, वहाँ से अभी टिकट नहीं आया है। धमतरी से यहाँ पे से भी टिकट नहीं आया है। देखना यहाँ पे दिलचस्प होगा कि आखिरकार किनको वहाँ से टिकट मिलता है तीसरी सूची में। बहरहाल चुनाव से संबंधित और भी अपडेट के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। इस खास कार्यक्रम में इतना ही। नमस्कार।